बस है लो गाईज कैसे आप लोग आएगो बहुत ही ज़्यादा आच्छे होंगे तो आज है 6 तारिक और 6 तारिक को हमारा एक नानी था जो की गुजरात जाने का था और वो तारी को सागोर के साथ हमारा ट्रेन का टिकल्ट था knowledge सी दर्गुजुराइं घुजरत का था एक्सप hairs तौ अभी वही जाने लिए रेडी हो चुका है यह बस हमारा गारि अभी आने वाला है हम गाड़ी आने वाला है और हम अपने गाड़ी आने का इंतजार कर रहे हैं तो अभी यही रास्ता से हमारा कार आने वाला है और यह हमारे बैक पैकिन हो चुका है यहां से आने वाला है तो अभी हमारा कार आ चुक है और ये झाल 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 तो गाल झाल याद अभी हम पहुच चुके हैं अपने मामा के घर जो कि यहां से भी हमें जाना पड़ेगा धन बाद दूसरा कार में क्योंकि यहां से भी मामा और में मामी भी जाएंगे तो इसलिए जाएंगे और मैं बहुत ही ज़्यादा खूस हूं क्योंकि मैं पहली बार अपने घर से इतना दो जाने वाला हूँ तो खूस तो रहूं गाई ना यह है करना जारा कुछ इस प्रकार से है यह देखिए यह एक गाउं है और यहीं घर है यहीं बड़ा सा गेट लगा हुआ है यहीं घर है यहीं अभी हम आये हैं अब यहीं अब यहीं हम यहां से निकलने वाले हैं लग लग एक घंटे के बाद इस गाड़ी से यह देखिए अब यह देखिए कि अब कर दो है झाल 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 जाल अभी हम पहुंच चुके हैं धनबाद का रेलिवेस्टेशन और यह हमारा बेग बेग है । यह हमारा समान है और भी अलाउंस हो रहा है कि कौन सा ट्रेंग कब आएगा यह है धनबाद रेलिवेस्टेशन जोखी बहुत ही सांदार है और पहली बार आए हूँ यह देखिए यहां पहली बार आया हूँ यह एंड्री टिकटभी लगता है हमें यहां पहले ही पता चल चुका है कि हमारा ट्रेन लगो चार घंटे लेथ है चार घंटे बहुत ही लंबा टाइम है गाईज जैसे कि अभी हमें यहां आके पता चला कि हमारा ट्रेन चार घंटा लेथ है तो हम सुनके तो बहुती टेंसन होने लगा हमको कि हम यहां चार घंटा बैठके लब कि समझे हो ना कितना बोरिंग लगेगा यार चार घंटे विए चार बजए का ननी तो दिदिखी Month si car यहां ट्रेंग यह सट इस ज्यारह बज़े आएगा बताव सारी क्यारह बज़े चार घंटे लेत व्लोग को हेंज करते हैं और मिंते है कल के व्लोग में ठीक है क्योनकि एक करने बहूंद लग रहा हों और रहा है घोल ना तो मिलते हैं कल के ब्लॉग में जोकी कल हम प्रेंड मेरेंगे तो इसज़दी से जल्दी अट बैल आकन को प्रेश जरूर कर लिजेगा मिलते हैं अगले व्लॉग में तक तक दियों आए